बड़े बड़े अभिनेता, बड़े बड़े बिजनेसमैन, बड़े बड़े भोजपुरी स्टार, बड़े बड़े बॉलीवुड अभिनेता और बड़े बड़े व्यापारी और बड़े बड़े हर सेक्टर के जो बड़े बड़े लोग हैं, जो करोड़पति लोग हैं, जो अरबपति लोग हैं, ये सब के सब नेता क्यों बनना चाहते हैं और नेता आखिर ये चुनाव क्यों लड़ना चाहते हैं? चाहे आप पवन सिंह को देख लीजिए, मनोज तिवारी को देख लीजिए, धर्मेंद्र को देख लीजिए, हेमा मालिनी को देख लीजिए, जया प्रदा को देख लीजिए और बड़े बड़े बिजनेसमैन, चाहे वो आर के सिन्हा हो, आर के सिंह हो या तमाम ऐसे लोग जो है जो कि चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। दरअसल ये सभी लोग नेता बनना चाहते हैं और सभी लोग नेता इसलिए बनना चाहते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा कमाई जो है वो राजनीति में है और एक अदना सा विधायक भी साल का कम से कम 50 से 100 करोड़ के बीच में कमाता है। rabridevi के पास 45 गाय, 20 बछड़े और 50 कारतूस वाली एक डबल बैरल बंदूक भी है। अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाने वाली Lalu प्रसाद yadav की लाडली बेटी rohini acharya, जो कि भाषण भी ठीक से नहीं पढ़ पाती है, वो पहले आप सुन लीजिए, उसके बाद हम आपको आगे बताने जाने वाले हैं कि आखिर rohini acharya के पास कितनी संपत्ति है, उनकी बड़ी बहन misa bharti के पास कितनी संपत्ति है। और इसके साथ ही साथ हम आपको बताने जा रहे हैं कि Lalu परिवार में Lalu प्रसाद yadav, rabridevi, tejpratapyadav, Tejashwi Yadav, misa bharti के साथ साथ rohini acharya के पास कितनी संपत्ति है। और यकीन मानिए, जब हम आपको इन लोगों की संपत्ति के बारे में बताएंगे तब आप हैरान रह जाएंगे कि वेटनरी कॉलेज के चपरासी क्वार्टर में रहने वाला Lalu प्रसाद yadav का परिवार आखिर इतना बड़ा परिवार कैसे हो गया, इतनी करोड़ों अरबों की संपत्ति का मालिक कैसे बन गया। अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाने वाली rohini acharya, जो कि लिखा हुआ भी सही से नहीं पढ़ पाती है, उनका पहले भाषण सुन लीजिए, एक मिनट का क्लिप, उसके बाद हम आपको तमाम बातें बताने जा रहे हैं।
इस संबंध में मैं कुछ सवाल पूछना चाहती हूँ। 10 वर्षों के सांसद, उनकी सरकार के कारण क्या आपके जीवन में कोई सकारात्मक बदलाव आया है? 10 वर्षों में उन्होंने आपके गांव को क्या दिया है? 10 वर्षों में सांसद ने आपके जिले और क्षेत्र को क्या दिया है? 10 वर्षों में सांसद ने आपके 10 वर्षों के सांसद ने आपके आपके अपने गांव के स्कूल को अपग्रेड किया है? हाँ? 10 वर्षों में सांसद ने क्या आपके गांव में हॉस्पिटल अस्पताल बनाया है? 10 वर्षों में सांसद ने क्या जिला क्षेत्र में उद्योग लगाया है?
दस वर्षों में मौजूद मौजूदा सांसद क्या कोई बड़ा निवेश सारण में लाए हैं? सांसद महोदय कितनी बार आपके दुख दर में आपसे मिलने आए? दस वर्षों में कितनी बार आए मिलने आप लोग से? शहर में नाली, हर नाली गली की हालत बे, बेहद बेहद ही दयनीय है। उसके लिए उन्होंने क्या किया? कोई ड्रेनेज सिस्टम लगाए हैं?
नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सही हृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। अभी अभी आपने rohiniacharya का भाषण सुना होगा, डॉक्टर rohiniacharya का, और ये ऐसी डॉक्टरी इन्होंने हासिल की है, डिग्री इन्होंने हासिल की है, जिसके बाद इनको लिखा हुआ भी पढ़ा नहीं जाता। इनसे अच्छा तो इनके नौवीं फेल भाई Tejashwi Yadav जी हैं, जो कि कम से कम बिना पढ़े हुए तो कम से कम बोल पाते हैं और बिना पर्ची देखे हुए भाषण दे पाते हैं। आखिर डॉक्टर rohiniacharya ने कहाँ से डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की है जिसके कारण इनको पढ़ना भी नहीं आता। सबसे पहले आपको हम rohiniacharya की संपत्ति के बारे में बताने जा रहे हैं, Lalu yadav की उस लाडली बेटी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में कहा जा रहा कि उन्होंने अपने पिता को किडनी दान की थी और वे सिंगापुर से फ्लाइट पकड़ करके पटना उतरती है और पटना से सीधे सारण जाकर के कहना शुरू कर देती है कि मैं सारण की बेटी हूँ, मैं छपरा की बेटी हूँ, और सारण से उन्हें लोकसभा का टिकट भी RJD ने दिया है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार। और rohiniacharya ने अपने नामांकन के दौरान जो हलफनामा दायर किया है और हलफनामा में जो अपनी संपत्ति का विवरण दिया है, यानी कि rohiniacharya ने खुद जो बताया है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। आपको बताते चले कि हलफनामे में rohiniacharya ने बताया है कि उनके पास दो करोड़ निन्यानवे लाख रुपए की चल संपत्ति है। इसके साथ साथ उनके पास बारह करोड़ बेरासी लाख की अचल संपत्ति है। उनके पति के पास छः करोड़ बिरानवे लाख रुपए की चल संपत्ति और बारह करोड़ चौरानवे लाख रुपए की अचल संपत्ति है, यानी कि ये करोड़ों की मालकिन है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल उन्होंने लोकसभा सीट से अपना नामांकन दाखिल किया है और इसी दौरान उन्होंने हलफनामा जो दाखिल किया है उसके अनुसार बताया जा रहा कि दरअसल सिंगापुर की बहू कहे जाने वाली rohiniacharya, जो कि अपने आप को सारण की बेटी बता रही हैं, दरअसल हलफनामे के अनुसार rohiniacharya पंद्रह करोड़ बेरासी लाख रुपए की टोटल उनके पास खुद की संपत्ति है।
और उनके पति के पास उन्नीस करोड़ छियासी लाख, यानी कि अगर देखा जाए तो लगभग छत्तीस करोड़ रुपए की पति और पत्नी मिलाकर के इनके पास संपत्ति है। और वही हलाफनामे में rohini acharya ने बताया है कि उनके पास दो करोड़ निन्यानवे लाख रुपए की चल संपत्ति है और उनके पास बारह करोड़ बेरासी लाख रुपए की अचल संपत्ति है। उनके पति के पास छः करोड़ बिरानवे लाख की चल संपत्ति और अचल संपत्ति बारह करोड़ चौरानवे लाख रुपए की है। वहीं हलाफनामे के मुताबिक उनके पास बीस लाख रुपया नगद कैश के रूप में मौजूद है, जबकि उनके पति के पास दस लाख रुपए कैश के रूप में मौजूद है। वहीं उन्होंने शपथ पत्र में बताया है कि दरअसल उनके नाम पर पांच बैंक खाते हैं, जिनमें और उनतीस लाख सत्तर हजार रुपए का उनके पास सोने और चांदी के आभूषण हैं। वहीं बताया जा रहा कि तीन लाख पचासी हजार रुपए के उनके पास चांदी के और उनतीस लाख सत्तर लाख रुपए के उनके पास सोने के आभूषण हैं। वहीं उनके पति के पास सात बैंक खाता है, यानी कि सात बैंक में उनके पति का अकाउंट है और पांच बैंक में उनका अपना अकाउंट है। वहीं उनके पति के पास अगर बात की जाए तो तेईस लाख चालीस हजार रुपये के सोने के आभूषण और उनके पति के पास चांदी के आभूषण जो है दो लाख अस्सी हजार, यानी कि लगभग जो है छब्बीस लाख रुपए की सोने और चांदी के आभूषण उनके पति के पास है और पच्चीस लाख रुपए के सोने और चांदी के आभूषण rohini acharya के पास है। वहीं हलफनामे के अनुसार rohini acharya की अचल संपत्ति अड़सठ लाख अड़सठ लाख बासठ हजार रुपए की पटना स्थित एक व्यावसायिक संपत्ति भी शामिल है और वे अपने आप को पेशे से चिकित्सक बताती है। आखिर ये कैसी चिकित्सक है, हमने आपको वीडियो के शुरुआत में ही बता दिया कि आखिर ये पढ़ने नहीं आता है, जो लिखा हुआ है उसको ये पढ़ नहीं पाती है, तो आखिर इनको चिकित्सक की डिग्री किसने दे दी। ये अगर ऑपरेशन अगर करती होगी तो कैंची उची जो है वो पेटवे में छोड़ देती होगी और जिसका ऑपरेशन होता होगा उस मरीज का क्या हाल होता होगा, ये जरा समझने की बात है। वहीं rohini acharya ने बताया कि दरअसल डाक पता उन्होंने दो सौ आठ Kautilya Nagar M P M L A colony Patna उन्होंने अपना एड्रेस बताया है और प्रेजेंट एड्रेस के तौर पर उन्होंने पटना का बताया है। और सबसे बड़ी हैरानी की बात यह है कि साल दो हज़ार बीस का जब Bihar विधानसभा चुनाव Tejashwi Yadav लड़ रहे थे तब उन्होंने इसी मकान को अपना पता बताया था। ये बहुत ही हैरानी की बात है और जांच का विषय है। वहीं आपको बताते चले कि शपथ पत्र के मुताबिक rohini acharya चौवालीस साल की है और उन्होंने दो हज़ार बारह-तेरह के बीच में तीन लाख सोलह लाख रुपए, जबकि उनके पति की भारत और सिंगापुर में संयुक्त कमाई जो है साढ़े छः करोड़ रुपए से अधिक थी। उनके तीन बच्चों के पास व्यक्तिगत रूप से तैंतालीस लाख, एकता इकतीस लाख और अट्ठारह लाख से ज़्यादा की चल अचल संपत्ति है। अब जरा सोचिए कि उनके बच्चे जो है वो 12 साल 15 साल के बच्चे हैं और उस 12 साल 15 साल के बच्चे ने आखिर कहाँ से कमाई कर ली कि उसके पास लाखों की संपत्ति है। यानी कि इनके नौकर भी जो है करोड़पति कहे जाते हैं। वहीं rohiniacharya जो करोड़पति जो व्यक्ति हैं उनके पास एक अपनी कार तक नहीं है और हलाफनामे में उन्होंने बताया कि उनके पास अपनी कोई भी गाड़ी तक नहीं है। बता दें कि रोहिणी Lalu राबड़ी की चौथी संतान है और बड़ी संतान जो है वो misa bharti बताई जाती है और वह अपने पिता Lalu प्रसाद yadav को किडनी देने के कारण चर्चा में रही थी। आपको जानकारी देते चले कि सारण छपरा से rohiniacharya भाजपा प्रत्याशी राजीव प्रताप रूडी के खिलाफ चुनावी मैदान में हैं। वहीं राजद के बागी उम्मीदवार भी सारण से उतर चुके हैं और उनका नाम भी Lalu प्रसाद yadav बताया जा रहा है। वहीं आपको जानकारी देते चले कि rohiniacharya के नामांकन में tejpratapyadav, Lalu प्रसाद yadav, rabridevi समेत उनके परिवार के सभी सदस्य शामिल हुए थे और Lalu प्रसाद yadav खुद जो कि बीमार बताए जाते हैं वो भी नामांकन में पहुंचे थे। वहीं अगर Lalu प्रसाद yadav के अगर पूरे परिवार की संपत्ति के बारे में बात की जाए तो दरअसल आपको बताते चले कि Lalu परिवार के पास जो संपत्ति है वो उसे सुनकर आपको काफ़ी हैरानी होगी। दरअसल नीतीश कुमार जो हैं उनके पास कितनी संपत्ति है उसके बारे में भी दरअसल बताया जाता है कि नीतीश कुमार के पास भी करोड़ों की संपत्ति है। यानी कि ये नीतीश कुमार और Lalu प्रसाद yadav की बात नहीं है, बल्कि इस देश में जितने भी नेतागण हैं सबके पास करोड़ों की संपत्ति है। और आप देखते होंगे, आप जानते होंगे, आपने अंदाज़ा लगाया होगा। और इतना ही नहीं, अगर आप अपना नज़र दौड़ाएंगे तब आपको पता चलेगा कि दरअसल बड़े-बड़े अभिनेता, बड़े-बड़े बिजनेसमैन, बड़े-बड़े भोजपुरी स्टार, बड़े-बड़े बॉलीवुड अभिनेता और बड़े-बड़े व्यापारी और बड़े-बड़े हर सेक्टर के जो बड़े-बड़े लोग हैं, जो करोड़पति लोग हैं, जो अरबपति लोग हैं, ये सब के सब नेता क्यों बनना चाहते हैं और नेता आखिर ये चुनाव क्यों लड़ना चाहते हैं। चाहे आप पवन सिंह को देख लीजिए, मनोज तिवारी को देख लीजिए, धर्मेंद्र को देख लीजिए, हेमा मालिनी को देख लीजिए, जया प्रदा को देख लीजिए और बड़े-बड़े बिजनेसमैन, चाहे वो आर के सिन्हा हो, आर के singh हो या तमाम ऐसे लोग जो है जो कि चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। दरअसल ये सभी लोग नेता बनना चाहते हैं और सभी लोग नेता इसलिए बनना चाहते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा कमाई जो है वो राजनीति में है और एक अदना सा विधायक भी साल का कम से कम 50 से 100 करोड़ के बीच में कमाता है। इसीलिए सबको नेता बनना है, चाहे वो यूट्यूबर हो, चाहे पत्रकार हो, या फिर राजनेता हो, या फिर अभिनेता हो, सबको नेता बनना है। किसी को देश नहीं बदलना, किसी को Bihar नहीं बदलना, बल्कि किसी को अपना खपरा वाला घर जो है वो पक्का करवाना है, किसी को करोड़पति से अरबपति बनना है। और यही कारण है कि जितने भी लोग हैं बड़े बड़े ओहदे पर लोग, ये सभी के सभी राजनेता बनना चाहते हैं, क्योंकि नेतागिरी जितनी कमाई जो है वो किसी भी धंधे में नहीं है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल RJD सुप्रीमो Lalu प्रसाद yadav ने 2009 में आखिरी बार चुनाव लड़ा था और उसके बाद वे अयोग्य घोषित हो गए थे, क्योंकि सजा याफ्ता जिसको भी कोर्ट द्वारा सजा सुना दी गई हो वह चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य हो घोषित हो जाता है और वह चुनाव नहीं लड़ सकता है। साल 2009 में जब Lalu प्रसाद yadav ने आखिरी बार चुनाव लड़ा था, उस समय उन्होंने अपनी संपत्ति तीन करोड़ इक्कीस लाख रुपया बताई थी और उन्होंने 2004 में जो हलफनामा दायर किया था उसके अनुसार उन्होंने सत्तासी लाख अड़सठ हजार रुपये अपनी संपत्ति बताई थी। वहीं rabridevi ने साल 2014 में अंतिम बार चुनाव लड़ा था। अभी वह Bihar विधान परिषद की सदस्य है, यानी कि एमएलसी पद पर है और उसके लिए जनता के वोट की कोई जरूरत नहीं होती। वहीं आपको बताते चले कि rabridevi ने जब 2014 में अंतिम बार चुनाव लड़ा था तो उन्होंने जो हलफनामा दायर किया था उसके अनुसार उनके पास संपत्ति उस समय साढ़े छः करोड़ रुपए की चल और अचल संपत्ति थी। और वहीं rabridevi के पास 19 लाख की कई सारे गाय और भैंस भी है। rabridevi के पास 45 गाय, 20 बछड़े और 50 कारतूस वाली एक डबल बैरल बंदूक भी है। rabridevi के पास एक लाइसेंसी बंदूक भी है। वहीं चुनाव आयोग को दिए हलफनामे के अनुसार 2015 में Tejashwi Yadav के पास मात्र दो करोड़ बत्तीस लाख छप्पन हजार तीन सौ बाईस रुपये की संपत्ति थी। वहीं साल 2020 में उनकी संपत्ति जो है वो दोगुनी से भी ज़्यादा अधिक हो गई और चुनाव आयोग को दिए 2020 में हलफनामे के अनुसार उनकी संपत्ति पाँच करोड़ अट्ठासी लाख नब्बे हजार इकसठ रुपये थी। वहीं चुनाव आयोग को दिए हलफनामे के मुताबिक उनकी बड़ी बहन जो कि पाटलिपुत्रा से चुनाव लड़ रही है, लोकसभा प्रत्याशी हैं, उनके पास उन-, उनहत्तर लाख इक्यानवे हजार एक सौ इक्यानवे रुपये की चल और एक लाख छियालीस हजार रुपये की अचल संपत्ति, यानी कि Lalu परिवार में अगर सबसे ज़्यादा अगर कोई गरीब है तो वो misa bharti हैं और misa bharti से भी ज़्यादा अगर कोई गरीब है तो उसका नाम tejpratap yadav है। वहीं Lalu प्रसाद yadav के बड़े बेटे tejpratap yadav ने 2015 में चुनाव आयोग को जो हलफनामा दिया था उसमें बताया कि उनके पास दो करोड़ संतानवे हजार रुपये की संपत्ति है। वहीं 2020 में उन्होंने चुनाव आयोग को जो हलफनामा दिया था उसके अनुसार उनकी संपत्ति दो करोड़ तिरासी लाख रुपए थी। हलफनामे के अनुसार tejpratap के पास एक करोड़ बाईस लाख संतानवे हजार आठ सौ पच्चीस रुपये की चल संपत्ति और एक करोड़ बाईस लाख संतानवे हजार रुपये की अचल संपत्ति है। उन पर सत्रह लाख संतावन हजार सात सौ सात रुपये का लोन भी है। इसके अलावा tejpratap yadav ने चुनाव आयोग को यह भी बताया कि उनके पास मात्र पच्चीस हजार रुपया ही कैश है। उनके पास पंद्रह लाख छियालीस हजार रुपये की एक बाइक है, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि उन्होंने इसे लोन पर लिया था। वहीं उनके पास एक उनतीस लाख तैंतालीस हजार रुपये की एक बीएमडब्ल्यू कार भी है और tejpratap yadav के पास सौ ग्राम सोने की ज्वेलरी, एक डेस्कटॉप और एक लैपटॉप भी है। और आप जरा समझ लीजिए कि जब इन्होंने चुनाव आयोग को, जब पूरे परिवार ने हलफनामा दिया, और ये सिर्फ Lalu परिवार के बारे में नहीं कहा कह रहे हैं, ये किसी भी नेता का देख लीजिएगा तो जो चुनावी हलफनामा, जो अपनी संपत्ति का विवरण देना होता है, इसमें ये लोग अपने संपत्ति का सौवें हिस्से के बारे में बताते हैं। और बस यही कारण तो है, आपने देख लिया होगा कि नेताओं की संपत्ति दो से पाँच साल में जो है वो दुगनी से भी ज़्यादा हो जाती है, कभी-कभी तो दस गुना तक हो जाता है। इतना तो इंटरेस्ट जो है बैंक भी नहीं देता, इतनी जल्दी तो फिक्स डिपॉजिट पर भी पैसा दुगना नहीं होता जितना जल्दी राजनीति में होता है। और इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या राय है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया देना मत भूलिएगा। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।